दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों Margdarshan current affairs वार्षिकी में आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे प्रमुख पदाधिकारियों के बारे में, जिसमें आप प्रमुख संवैधानिक एवं गैर संवैधानिक पदाधिकारियों, सेना प्रमुखों, प्रमुख मंत्रालयों के सचिव और सलाहकार, प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष तथा महारत्न कंपनियों के प्रमुख और प्रमुख सूचकांक यानी इंडेक्स और उसमें भारत की स्थिति के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों ये वीडियो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं जैसे यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, आरओ एआरओ यानी समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी और विशेष रूप से उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित पेट परीक्षा के लिए उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम इसमें प्रमुख संवैधानिक और गैर संवैधानिक पदाधिकारियों के बारे में जानेंगे। देखिए, भारत के राष्ट्रपति कौन हैं? दोस्तों सबसे पहले जानते हैं भारत के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद भारत के राष्ट्रपति हैं। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू हैं। उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया न्यायमूर्ति एन वी रमन्ना हैं। दोस्तों इसके अलावा लोकपाल न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष हैं और भारत के अटॉर्नी जनरल यानी महान्यायवादी के के वेणुगोपाल हैं। इसके अलावा chief of defence staff general Bipin Rawat हैं। देखिए, chief of defence staff CDS जिसको कहा जाता है जनरल बिपिन रावत और सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया दोस्तों तुषार मेहता हैं। राज्यसभा के सभापति वर्तमान में एम वेंकैया नायडू हैं और लोकसभा में विपक्ष के नेता तो अधीर रंजन चौधरी हैं। राज्यसभा के उपसभापति कौन हैं? हरिवंश नारायण सिंह राज्यसभा के उपसभापति हैं और राज्यसभा के पदेन सभापति आप जानते हैं वाइस प्रेसिडेंट यानी उपराष्ट्रपति होते हैं। दोस्तों राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह और राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। लोकसभा अध्यक्ष श्री ओम बिरला हैं और मुख्य निर्वाचन आयुक्त दोस्तों सुशील चंद्रा। देखिए, मुख्य निर्वाचन आयुक्त या chief election commission Sushil Chandra हैं। इसके अलावा दो अन्य चुनाव आयुक्त जो हैं वो राजीव कुमार और अनूप चंद्र पांडे हैं। दोस्तों एक महत्वपूर्ण पद है अपने यहाँ नियंत्रक एवं महालेखक परीक्षक, जिसको कि शार्ट में सीएजी या कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कहा जाता है, ये हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। अब आइए देखते हैं प्रमुख सेनाओं के प्रमुखों के बारे में। दोस्तों वायु सेना अध्यक्ष कौन है? Air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria इस समय भारत के वायु सेना अध्यक्ष हैं। नौसेना अध्यक्ष एडमिरल करमबीर सिंह हैं और थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। तो एक बार फिर से देखते हैं दोस्तों, देखिए वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria, नौसेना अध्यक्ष एडमिरल करमबीर सिंह और थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज मुकुंद नरवणे हैं।
अब आइए देखते हैं प्रमुख मंत्रालयों के सचिव और सलाहकारों के बारे में। कैबिनेट सचिव, दोस्तों कैबिनेट सचिव राजीव गौबा हैं, विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला, गृह सचिव अजय कुमार भल्ला और वित्त सचिव डॉक्टर टी वी स्वामीनाथन हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण पद है वर्तमान में भारत के लिए। भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल हैं और भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक जो हैं डॉक्टर के विजय राघवन हैं। दोस्तों भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार डॉक्टर के विजय राघवन। रक्षा मंत्री के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार और रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ के महानिदेशक डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। दोस्तों डॉक्टर जी सतीश रेड्डी रक्षा मंत्री के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार हैं और रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन यानी डीआरडीओ के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल हैं। तो याद कर लीजिए डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। अगला है दोस्तों भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन हैं? डॉक्टर के सिवन। दोस्तों डॉक्टर के सिवन इसरो के अध्यक्ष हैं वर्तमान में। अब आइए देखते हैं प्रमुख आयोगों के अध्यक्ष के बारे में। देखिए पहला है बहुत ही महत्वपूर्ण नीति आयोग। नीति आयोग के अध्यक्ष दोस्तों प्रधानमंत्री होते हैं। तो वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं और नीति आयोग के उपाध्यक्ष डॉक्टर राजीव कुमार हैं और मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत हैं। अगला है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। देखिए राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष न्यायमूर्ति अरुण मिश्रा हैं और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष विजय सांपला हैं। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग, देखिए राष्ट्रीय कामधेनु आयोग डॉक्टर वल्लभ भाई कटेरिया इसके अध्यक्ष हैं। केंद्रीय जल आयोग के अध्यक्ष एस के हलदार और राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग प्रोफेसर सुरेश चंद्र शर्मा इसके अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष वी एल साहनी यानी श्री भगवान लाल साहनी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं। दोस्तों राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हर्ष चौहान हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग जो फाइनेंस कमीशन होता है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष why we Reddy थे। दोस्तों इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? न्यायमूर्ति वी एस चौहान। दोस्तों न्यायमूर्ति वी एस चौहान इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा हैं और राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, बालकों के अधिकारों से संबंधित है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग प्रियंक कानूनगो इसके अध्यक्ष हैं।
देखिए, राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा आयोग अशोक कुमार गुप्ता इसके अध्यक्ष हैं। संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी प्रोफेसर प्रदीप कुमार जोशी यानी प्रोफेसर पी के जोशी संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हैं। दोस्तों, विश्वविद्यालय अनुदान यानी यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के अध्यक्ष प्रोफेसर धीरेन्द्र पाल सिंह। केंद्रीय सतर्कता आयोग आयुक्त यानी central vigilance commissioner Sanjay Kothari हैं और मुख्य सूचना आयुक्त, देखिए चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो हैं हमारे, ये हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा। तो एक बार फिर से देखिए, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त यानी Cvc संजय कोठारी और मुख्य सूचना आयुक्त यशवर्धन कुमार सिन्हा हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों प्रमुख जांच एजेंसियों और अर्धसैनिक बलों के प्रमुखों के बारे में। देखिए, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी central bureau of investigation CBI के अध्यक्ष या निदेशक सुबोध कुमार जायसवाल हैं। रा, जिसको रिसर्च एंड एनालिसिस विंग कहा जाता है, रा के निदेशक सामंत गोयल हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक अरविंद कुमार हैं। अब आइए देखते हैं जो हमारे अर्धसैनिक बल हैं इनके महानिदेशकों के बारे में। देखिए, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ के महानिदेशक कुलदीप सिंह हैं। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के निदेशक महानिदेशक राकेश अस्थाना। सशस्त्र सीमा बल एसएसबी, एसएसबी के महानिदेशक कुमार राजेश चंद्र और आईटीबीपी यानी भारत तिब्बत सीमा पुलिस के महानिदेशक एस एस देसवाल हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के महानिदेशक एम ए गणपति और रेलवे सुरक्षा बल, देखिए रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के महानिदेशक अरुण कुमार हैं। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी एनडीआरएफ के महानिदेशक एस एन प्रधान हैं और राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी एनसीसी इसके महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल तरुण कुमार आइच हैं। राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए, तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इसके महानिदेशक कुलदीप सिंह हैं जिनको अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है। अब आइए देखते हैं दोस्तों भारतीय बोर्ड और समिति तथा प्राधिकरणों के अध्यक्ष के बारे में। देखिए, भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान एफटीआईआई के अध्यक्ष शेखर कपूर हैं। केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी सीबीएफसी इसके अध्यक्ष प्रसून जोशी हैं और केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड जिसको कि सीबीडीटी कहा जाता है शॉर्ट में, इसके अध्यक्ष जी बी महापात्रा हैं जिनको कि अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का। दोस्तों, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी सीईओ कौन हैं? सुनीत शर्मा हैं। और भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड के अध्यक्ष जो हैं वो अजय त्यागी हैं। केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड डॉक्टर एम अजीत कुमार।
और भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद के महानिदेशक प्रोफेसर बलराम भार्गव हैं। दोस्तों, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण जिसको कि ए ए आई कहा जाता है, इसके अध्यक्ष संजीव कुमार हैं। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण सुखबीर सिंह संधू और भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के जो हेड हैं वो पी डी बाघेला हैं। भारतीय बीना बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण जिसको कि I R D A I कहा जाता है, सुभाष चंद्र खुंतिया इसके अध्यक्ष हैं। और पेंशन विधि विनियामक और विकास प्राधिकरण P F R D A के अध्यक्ष जो हेड हैं सुप्रतिम बंदोपाध्याय हैं। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण जिसको कि U I D A I कहा जाता है, इसके सी ई ओ सौरभ गर्ग हैं दोस्तों। और भारत के महापंजीयक और जनगणना आयुक्त वर्तमान में डॉक्टर विवेक जोशी हैं। अब आइए देखते हैं सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के प्रमुख अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक और निदेशकों के बारे में। देखिए, भारतीय जीवन बीमा निगम यानी L I C life insurance corporation of India, इसके अध्यक्ष एम आर कुमार हैं। दोस्तों, एम आर कुमार भारतीय जीवन बीमा निगम के अध्यक्ष हैं। इसके अलावा दोस्तों, भारतीय भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बी ई एल, इसके निदेशक एम वी गोवत्मा हैं। Hindustan petroleum corporation limited H P C L के अध्यक्ष एम के सुराणा हैं और भारतीय पर्यटन विकास निगम लिमिटेड जी कमल वर्धन राव इसके डायरेक्टर हैं। दोस्तों, भारत संचार निगम लिमिटेड यानी बी एस एन एल, इसके अध्यक्ष प्रवीण कुमार पुरवार हैं। अब आइए देखते हैं सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के अध्यक्षों के बारे में। Hindustan aeronautics limited H A L के अध्यक्ष आर माधवन हैं। एयर इंडिया के अध्यक्ष दोस्तों राजीव बंसल हैं। देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के अध्यक्ष आर माधवन एच ए एल के और एयर इंडिया के राजीव बंसल हैं। अब दोस्तों भारतीय महारत्न कंपनियों के प्रमुखों के बारे में जान लेते हैं। देखिए, N T P C national thermal power corporation, इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक गुरदीप सिंह हैं। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी बी एच ई एल के प्रबंध निदेशक डॉक्टर नलिन सिंघल हैं। और तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी ओ एन जी सी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक सुभाष कुमार हैं, जिनको अतिरिक्त प्रभार मिला हुआ है ओ एन जी सी का। Steel authority of India limited यानी सेल के दोस्तों प्रबंध निदेशक सोमा मंडल हैं और gas authority of India limited GAIL के मनोज जैन हैं। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, देखिए दोस्तों Indian oil corporation limited IOCL, इसके प्रबंध निदेशक श्रीकांत माधव वैद्य हैं। कोल इंडिया लिमिटेड यानी सीआईएल, सीआईएल के प्रमोद अग्रवाल और Bharat petroleum corporation limited BPCL, इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक अरुण कुमार सिंह हैं।
दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं प्रमुख सूचकांकों में भारत का स्थान। देखिए प्रमुख सूचकांक और इसमें भारत का स्थान। दोस्तों वैश्विक शांति सूचकांक 2021, इसमें भारत का स्थान 135वां है और आइसलैंड शीर्ष पे है। यानी वैश्विक शांति सूचकांक 2021 में आइसलैंड शीर्ष देश है और 135वें स्थान पर भारत है। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स 2021 में भारत का 14वां स्थान है, इसमें शीर्ष पे इंडोनेशिया है। और आईएमडी विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक 2021 में भारत का 43वां स्थान है। स्विट्जरलैंड प्रतिस्पर्धात्मकता में सबसे ऊपर टॉप पे है। दोस्तों सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021, देखिए सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2021 में भारत का 120वां स्थान है, फिनलैंड शीर्ष पे है। और वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2021 में स्वीडन शीर्ष पे है और भारत का 87वां स्थान है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत का 142वां और नॉर्वे का शीर्ष स्थान है। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में भारत का एक सौ उनतालीसवां, फिनलैंड शीर्ष पर स्थित देश है। और देखिए वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2021 में दोस्तों भारत का स्थान बहुत खराब है, 140वां है, जबकि लैंगिक अंतराल सूचकांक में आइसलैंड सर्वोच्च शिखर पर है। अगला प्रश्न है बी टू सी यानी business to customer e commerce index 2020 में भारत इकहत्तरवें स्थान पर है, जबकि स्विट्जरलैंड प्रथम पर। और देखिए अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021, इसमें आपका अमेरिका जो है शीर्ष पर है और भारत 40वें स्थान पर है। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2021 में भारत 40वें पर, जबकि अमेरिका शीर्ष पर है। देखिए आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत का स्थान 121वां है, सिंगापुर प्रथम स्थान पर। लोकतंत्र सूचकांक दोस्तों डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020, इसमें नॉर्वे शीर्ष स्थान पर है, जबकि भारत तिरपनवें स्थान पर है। और वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020 में मोजाम्बिक शीर्ष पर है और भारत सातवें स्थान पर है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक, जिसको कि करप्शन इंडेक्स कहा जाता है, भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2020 में भारत का छियासीवां स्थान है। न्यूजीलैंड और डेनमार्क सबसे कम भ्रष्टाचार वाले देश हैं। दोस्तों जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत का 10वां स्थान है, जबकि इसमें स्वीडन शीर्ष पर है। और मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में 111वां स्थान है भारत का, और इसमें यानी मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में न्यूजीलैंड शीर्ष पर स्थित है।
इसके अलावा दोस्तों वैश्विक भूखमरी सूचकांक, देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। वैश्विक भूखमरी सूचकांक 2020 में भारत चौरानवेवें स्थान पर है, जबकि पहले स्थान पर बेलारूस है। आईएमडी विश्व प्रतिभा सूचकांक 2020, इसमें भारत का स्थान बासठवां है, जबकि स्विट्जरलैंड प्रथम स्थान पर। मानव पूंजी सूचकांक, देखिए ह्यूमन कैपिटल इंडेक्स 2020 में सिंगापुर प्रथम और भारत 116वें स्थान पर है। वैश्विक नवाचार सूचकांक यानी वर्ल्ड इनोवेशन इंडेक्स 2020 में इंडो इनोवेशन में स्विट्जरलैंड शीर्ष पर और भारत का स्थान अड़तालीसवां है। इनोवेशन से संबंधित प्रश्न Current Affairs में बहुत बार पूछा गया है। वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2020, इसमें चीन प्रथम स्थान पर जबकि भारत का तीसरा स्थान है। और दोस्तों पर्यावरण निष्पादन सूचकांक 2020, इसमें देखिए डेनमार्क शीर्ष स्थान पर और भारत एक सौ अड़सठवें पर है। वैश्विक रियल एस्टेट पारदर्शिता, इसमें यूनाइटेड किंगडम वैश्विक रियल एस्टेट पारदर्शिता सूचकांक 2020 में यूनाइटेड किंगडम शीर्ष पर और भारत का चौंतीसवां स्थान है। पहला वैश्विक सामाजिक गतिशीलता सूचकांक 2020, इसमें भारत छिहत्तरवें स्थान पर जबकि डेनमार्क शीर्ष स्थान पर है। दोस्तों डूइंग बिजनेस इंडेक्स 2020, इसमें न्यूजीलैंड शीर्ष पर और भारत का स्थान तिरसठवां है। देखिए लेगाटम समृद्धि सूचकांक 2020, दोस्तों लेगाटम समृद्धि सूचकांक 2020, ये देखिए डेनमार्क इसमें शीर्ष पर है और भारत 101वें स्थान पर है। मानव विकास सूचकांक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जो कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी किया जाता है। दोस्तों मानव विकास सूचकांक 2020 में भारत का एक सौ इकतीसवां स्थान है, 131, जबकि नॉर्वे शीर्ष पर है। दोस्तों भारत मध्यम मानव विकास सूचकांक वाले देशों की सूची में आता है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2020, इसमें अफगानिस्तान शीर्ष पर और भारत का आठवां स्थान है, जबकि एशिया पावर इंडेक्स 2020 में अमेरिका शीर्ष पर और चौथा स्थान भारत का है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, वैश्विक प्रतिभा प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? बहत्तरवां, और स्विट्जरलैंड इसमें शीर्ष स्थान पर आता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो Margdarshan Current Affairs वार्षिकी के अंतर्गत। इस वीडियो में आपने भारतीय संघ के प्रमुख पदाधिकारियों, प्रमुख आयोगों के अध्यक्षों, मंत्रालय के सचिव और सलाहकार तथा महारत्न कंपनियों और उनके प्रमुखों तथा प्रमुख सूचकांक और उसमें भारत का स्थान और शीर्ष स्थान पर पाने वाले देशों के नाम को आपने जाना। ये वीडियो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के Current Affairs के लिए बहुत ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।